हाई गाईज अगर आप सोच रहे हो 20,000 के अंदर Poco X3 Pro या फिर Redmi Note 10 Pro Max लेने के लिए या फिर इन दुनों में से कोई एक फोन लेने के लिए आपका सिर्फ और सिर्फ परपस है गेमिंग तो आपके लिए ये वीडियो होने वाला है क्योंकि आपके लिए मैं इस वीडियो में लेके आया हूँ Poco X3 Pro और Redmi Note 10 Pro Max के बीच में कमपैरिजन जिसमें कि मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अगर आप गेमिंग के लिए कोई फोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आपको इन दोनों में से कौन सा फोन चूस करना चाहिए शुरू करते हैं कमपैरिजन वीडियो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा अपने दोस्तों को साथ शेयर भी कर दीजिएगा सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पोको X3 Pro है ये अभी जस्ट लाउंच हुआ है और अगर आप इसको कमपैर करोगे Redmi Note 10 Pro Max से तो आपको काफी कुछ समेलाइटी इस देखने को मिलने वाली हैं अगर मैं डिजाइन की सबसे पहले बात करूँ दोनोई फोन्स की दोनोई फोन्स आपको डिजाइन के मामले में बहतरीन फोन तो देखने को मिल जाएंगे ही लेकिन Redmi Note 10 Pro Max में आपको ग्लास बैक देखने को मिलता है जबकि Poco X3 Pro में आपको प्लास्टिक बैक देखने को मि Redmi का फोन है वो थोड़ा सा पतला फोन है अगर आप कॉंपेर करोगे Poco X3 Pro से वेट में भी थोड़ा से डिफरेंस है दोनोई फोन्स आपको आपको आई-पी 53 के रेटिंग मिल जाती है डूल स्पीकर्स मिलते है आई-पी 53 के रेटिंग भी मिल जाती है तो मतलब दोनोई फ प्रो मैक्स ज्यादा बढ़िया फोन रहेगा Poco X3 Pro से अब यहाँ पर अगर मैं दोनोई फोन के कंपेर करूं कि कौन से फोन आपको ज्यादा बहतर रीडिंग और राइटिंग मेमरी स्पीड दे सकता है और जादा बैटरी लाइफ दे सकता है सबसे पहले बैटरी में प्रो मैक्स नहीं मिल सकता है और रही बात बैटरी लाइफ की सवाल तो बैटरी लाइफ भी आपको रेड्मी नोट 10 प्रो मैक्स में जादा मिलेगी वो रीजन क्या है मैं आपको आगे बता दूँगा अब अधर मैं कैमरा की बात करूं तो कैमरा आपने देखा होगा जो टेन प्रो मैक्स है इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है और अगर मैं कैमरा की बात करूं की कौन सा फॉन के कैमरा बहतर होगा तो डेफिनेटली आप देख सकते हो जो पिक्सल है वो जादा है आपको नोट 10 प्रो मैक्स में लेकिन और सेल्फी की मामल में आपको थोड़ा सा बहतरीन परफामेंस दे देगा Poco X3 Pro यहां पर जो डिफरेंस है दोनों फोन्स में वह आपको देखने को मिले कि स्क्रीन क्वालिटी में यहां पर अगर आप देखोगे तो प्राइस डिफरेंस जादा नहीं है तो बहतरीन स्क्रीन के अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले मैं आपको कुछ रेडिंग्स दिखा देता हूं यानि कि जो स्क्रीन की वो दिखा देता हूं डिस्प्ले के मामले कोई भी differentS देखने को नहीं मिलता है और भी specifically केशिन समेंい difference नहीं मिलता है वो को यह कहना है कि जो अगर आप compare करोगे Note 10 Pro Max से तो मैं भी उसी के साथ जाओंगा क्योंकि आगे मैं आपको बता दूँगा जो चिपसेट है दोनोई फोन्स में यानि कि जो पोको X3 में जो चिपसेट लगा हुआ है वो थोड़ा सा बहतर आपको performance देता है गेमिंग के मामले में यही नहीं आपको देखने को मेलेगा वो भी देखने को मेलेगा चिपसेट के हिसाब से अगर मैं यहां पर performance के बात करूँ चिपसेट की भी बात कर लेते हैं तो दोनोई फोन्स में आपको चिपसेट मिलता है Snapdragon 860 Note 10 Pro Max Snapdragon 732G बाकि दोनों ही फोंस Android 12 पर मिलते हैं Adreno 640 आपको Poco X3 में मिलता है और आपको जो Android 11 दोनों ही फोंस में देखने को मिल जाता है Gaming के मामले में Poco X3 से बहतर फोन आपको 20,000 के प्राइस में नहीं मिलेगा कोई भी अगर आप compare करोगे तो जहां तक मुझे मालूम है Poco X3 से बैतरी न आपको performance कोई भी फोन नहीं दे पाएगा एक चीज और आपको देखनी चाहिए जो Poco X3 है इसका जो UI है यह थोड़ा सा light है अगर आप compare करोगे Note 10 Pro Max से और इसमें आपको ads भी उतनी नहीं मिलेगी जितना कि आपको Note 10 Pro Max में देखने को मिलेगी मैंने battery की बात की थी कि battery life आपको किसमें ज्यादा मिलेगी तो एक चीज आप देखलो battery life डेविनेटले अपको Poco में उतनी ज्यादा नहीं मिलेगी जितना आपको Note 10 Pro Max में मिलेगी क्योंकि Note 10 Pro Max में आपको Super AMOLED डिस्प्ले मिलता है जो कि बैटरी बहुत ही कम खाता है और आपको Poco X3 में ये आपको इसमें IPS LCD मिलती है तो बैटरी लाइफ इसमें आपको उतनी नहीं मिलेगी जितना कि आपको Note 10 Pro Max में देखने को मिलेगी तो ये था वीडियो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आल पर करना बभूलिएगा